Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, MCC के second राउंड के लिए MBBS, bds, BSc nursing के लिए Choice fill होना स्टार्ट हो चुके हैं। आपको एक सही तरीके से Choice fill करना है, क्योंकि आपको साढ़े पांच साल एक कॉलेज में रहना है। तो साढ़े पांच साल के लिए एक अच्छे कॉलेज का चयन करेंगे आप, एक अच्छा कॉलेज चूज करेंगे, तब आपको बेटर education मिलेगी और लाइफ में आगे आपको काम आएगा ये। तो इसके लिए आपको अच्छे से Choice fill करनी है अच्छी कॉलेज के लिए, और कॉलेज लेने के लिए Choice ही मेन होती है। जिस कॉलेज की आप सही तरीके से Choice fill करेंगे वो कॉलेज आपको इजीली मिल जाए और अच्छा कॉलेज मिले। अभी आज की डेट में 397 कॉलेजेस हैं, जिसमें 3 कॉलेजेस गर्ल्स के लिए हैं, बाकी 394 कॉलेजेस बॉयज के लिए हैं। तो इनमें आप एक सही तरीके से, परफेक्ट तरीके से Choice fill करें ताकि आपको अच्छा कॉलेज मिल सके और आप साढ़े पांच साल तक अच्छी तरीके से mbbs कर सकें। तो मैं आपको यहाँ पर कुछ पॉइंट्स बताऊंगा, उन पॉइंट्स को आपने ध्यान में रख के Choice fill करना है, कोई गलती नहीं करनी। आपकी एक मिस्टेक आपके साढ़े पांच साल के लिए दुखदाई हो सकती है। तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि आपको कॉलेज हमेशा टॉप से लो के क्रम में fill करनी चाहिए, यानी कि जो टॉप कॉलेज हैं उनको नंबर 1 पर, उससे नीचे वाले 2 पर, उससे नीचे वाले 3 पर, इस प्रकार से आप एक व्हाइट पेज ले लें और व्हाइट पेज पर पूरी कॉलेज इस प्रकार से लिखते जाएं और लिखने के बाद में आप Choice fill करें। अब ये कैसे होता है, टॉप से लोएस्ट के क्रम में आपको Choice fill करने से क्या फायदा होगा, क्योंकि इसमें जो कंप्यूटराइज्ड अलॉटमेंट होता है वो कंप्यूटर आपकी पहले रैंक देखता है और फिर वैकेंट seat देखता है, उसके अकॉर्डिंग seat अलॉट करता है। तो मैं आपको यहां पर बताऊं कि ये seat अलॉटमेंट कैसे होता है और आपको टॉप टू लोवेस्ट के क्रम में कैसे fill करना चाहिए कॉलेजेस को। मैं यहाँ एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ आपको 15 कॉलेजेस का एग्जाम्पल दे देता हूं। यहाँ जो टोटल कॉलेजेस हैं आप इनको 397 कॉलेजेस समझो। मैं यहाँ आपको 15 कॉलेज के माध्यम से ही बता देता हूं कि आपको 397 कॉलेजेस की प्रेफरेंस से कंप्यूटर seat कैसे अलॉट करता है। तो आपको सबसे पहले जैसे एक नंबर पर AIIMS दिल्ली दे दिया, टॉप का इंस्टीट्यूट है, दो नंबर पर एमएएमसी दे दिया, तीन नंबर पर वीएमसी दे दिया। तो ये आपको जो कॉलेज देने हैं, आप ये मत समझो कि मेरी रैंक लो है तो मैं AIIMS दिल्ली नहीं fill करूंगा। सभी कैंडिडेट्स को AIIMS दिल्ली fill करना चाहिए अगर उनमें seat वैकेंट होके आती है second राउंड में। तो सारे कॉलेजेस, टॉप के कॉलेज भी fill करना है, क्योंकि काफी सारे कैंडिडेट ऐसे कॉलेज छोड़ देते हैं, वो ये सोचते हैं कि ये कॉलेज टॉप है, मेरे को मिलेगा नहीं, क्या पता किस कॉलेज की कितनी लो रैंक चली जाए और आपके नए fill करने से वो कॉलेज से आप चूक सकते हैं। मैं आपको यहाँ ये नहीं बताने वाला कि आपको लो मार्क्स पर भी AIIMS दिल्ली मिल जाएगा। मेरा कहने का मतलब ये है कि कई कॉलेज ऐसे होंगे जिनको आप ये समझ के छोड़ देंगे कि ये कॉलेज तो काफी टॉप है, मेरे को मिलेगा नहीं, हो सकता है वो टॉप कॉलेज कभी-कभी लोअर रैंक पर भी मिल जाता है।
इसलिए कॉलेज हमेशा टॉप टू लो के क्रम में फिल करनी चाहिए। अब कंप्यूटर सिस्टम से अलॉट कैसे होती है seat, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि इसमें भी काफी सारे कैंडिडेट्स को डाउट होता है। अब ये सारे मान लो 397 कॉलेजेज हैं, 15 कॉलेजेज मैंने यहाँ लिख दिए हैं, लेकिन ये 397 कॉलेजेज इनको मान के चलो कि ये 397 कॉलेज हैं और हमने टॉप से लो के क्रम में इस प्रकार से फिल कर दिया है इनको। अब ए कैंडिडेट है, ए कैंडिडेट है, इसकी रैंक 180 है, ए कैंडिडेट की रैंक 180 है। सबसे मान लो टॉप में यही कैंडिडेट है, ऐसा हम मान के चल रहे हैं कि ये टॉप में है। अब कंप्यूटर सबसे पहले इसकी रैंक देखेगा, इसकी 180 रैंक है, इसकी 180 रैंक है। अब इसकी जो पहली Choice है उसमें ये देखेगा कि पहली Choice में क्या seat है इसमें वैकेंट। अगर इसकी कैटेगरी में जिसके लिए ये एलिजिबल है ये seat है तो इसको पहली Choice अलॉट कर देगा। अगर इसमें seat नहीं है तो इसको छोड़ देगा और नेक्स्ट Choice पे आ जाएगा। अगर इसमें seat अवेलेबल है जिसके लिए एलिजिबल है, जैसे मान लो इसकी कैटेगरी में seat अवेलेबल है और जिसके लिए एलिजिबल है तो ये second नंबर की Choice इसको अलॉट कर देगा। अगर इसमें seat नहीं है तो ये आगे बढ़ जाएगा, तीसरे नंबर की Choice पर आ जाएगा। तीसरे नंबर में भी सेम कंडीशन है, seat है तो अलॉट कर देगा, अदरवाइज छोड़ देगा। चौथे भी यही होगा। इस प्रकार से कंप्यूटर आपकी प्रेफरेंस से पहले से लेके आगे तक चलता रहता है और जहाँ इसको वैकेंट seat मिलती है आपकी कैटेगरी में, आपकी एलिजिबिलिटी पर, वहाँ पर ये seat अलॉट कर देगा। मान लो यहाँ पर पटना में seat अवेलेबल है, आप ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं और यहाँ पर पटना में seat अवेलेबल है, अगर यूआर में है तो आपको यूआर की seat अलॉट हो जाएगी यहाँ पर पहले, अगर ओबीसी में है तो ओबीसी की seat अलॉट हो जाएगी अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो। तो ये जहाँ भी इसको वैकेंट seat मिलेगी वहीं कंप्यूटर द्वारा अलॉटमेंट हो जाएगा। इसी प्रकार से दूसरे कैंडिडेट की, पहले कैंडिडेट को seat अलॉट हो गई, अगर इसकी Choice में अवेलेबल नहीं है तो उसको कोई भी seat अवेलेबल अलॉट नहीं होगी। इसलिए हायर रैंक को कभी seat अलॉट नहीं होती है किसी कंडीशन में, उसकी Choice नहीं रहती। तो काफी सारे स्टूडेंट सोच लेते हैं कि इसकी रैंक तो काफी ज्यादा थी, इसको पहले कॉलेज मिलनी चाहिए थी, क्यों नहीं मिली? तो वो इसी कारण से मिल, नहीं मिलती है, क्योंकि जो उसने Choice fill की है वो उसमें अवेलेबल नहीं थी, उनमें seat अवेलेबल नहीं थी। तो इस प्रकार से 180 ये जो फर्स्ट जो इसको कैंडिडेट मिलता है उसका क्लियर होने के बाद ही दूसरे कैंडिडेट पर ये कंप्यूटर पहुंचेगा। ये इस पर तभी आएगा जब ये फर्स्ट वाले का क्लियर हो जाएगा। अब second वाले की भी यही कंडीशन है, फर्स्ट वाले को क्लियर करने के बाद में second वाले पर आएगा, second में भी ये फर्स्ट से देखेगा second वाले की फर्स्ट Choice क्या है। मान लो second वाले की फर्स्ट Choice यहाँ से शुरू है तो यहाँ से शुरू कर देगा कंप्यूटर, इसमें seat वैकेंट है तो इसको अलॉट कर देगा, अदरवाइज नीचे बढ़ जाएगा। इसमें seat है तो अलॉट कर देगा, अदरवाइज फिर नीचे बढ़ जाएगा। इसमें seat है तो अलॉट कर देगा। ऐसे करके मान लो केजीएमसी लखनऊ पर इसको seat वैकेंट मिली है आपकी Choice पर, तो यहाँ लखनऊ अलॉट कर देगा। अगर Choice पर seat नहीं है तो अलॉट नहीं होगी।
तो ये इसी प्रकार से आगे चलता जाएगा। इसको अलॉट, इसका क्लियर करने के बाद, इसका क्लियर होने के बाद ही ये आगे बढ़ेगा इस रैंक पर, इसका क्लियर होने के बाद ही इस रैंक पर आगे बढ़ेगा। तो कंप्यूटर भी टॉप से लो के क्रम में कैंडिडेट को seat अलॉट करता है। अब यहाँ एक देखने वाली बात यह है, हर एक स्टूडेंट को इसके बारे में बहुत ज्यादा कंफ्यूज है, कंफ्यूजन है, जो मैं आपको बताने वाला हूं। आ, किसी किसी कैंडिडेट को ये कंफ्यूजन होता है कि मान लो किसी कैंडिडेट की 180 रैंक है, किसी कैंडिडेट की 180 रैंक है और इसने 180 रैंक वाले ने फर्स्ट Choice में आ, ये डाला है AIIMS पटना, फर्स्ट Choice पर AIIMS पटना डाला है इसने, और इसके डाउन रैंक 700 रैंक वाले ने फर्स्ट Choice पर आरएमएल डाल दिया है, फर्स्ट Choice पर इसने आरएमएल डाल दिया है। तो काफी सारे कैंडिडेट को ये डाउट होता है कि ये जो इसके लोअर कैंडिडेट ने फर्स्ट Choice डाली है वो अलॉट होगी, उसको पहले अलॉट हो जाएगी, और जो 180 वाला है इसने पटना बाद में डाला है, 13 नंबर पर डाला है, तो इसको बाद में अलॉट होगा। तो ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। पहले कंप्यूटर आपकी रैंक देखेगा, आपकी रैंक पर आपकी जो पॉसिबिलिटी है वो अलॉट करेगा, और फिर आपसे नीचे वाले कैंडिडेट की जो रैंक है उसकी Choice के अकॉर्डिंग उसको अलॉट करेगा। ऐसा नहीं है कि उसने पहले आरएमएल दे दिया तो उसको पहले आरएमएल मिल जाएगा, और इससे अपर रैंक वाले ने पहले AIIMS पटना दिया तो उसने पहले AIIMS पटना, इसको आरएमएल पहले मिलेगा 700 रैंक को, ऐसा नहीं है। तो मेरी बात से आप सहमत हो गए होंगे, समझ गए होंगे कि इसमें Choice को पहले fill करने का फायदा तब होता है आप पहले कौन सी कॉलेज चाहते हैं, आपकी रैंक में पहले कौन सी कॉलेज चल रहे हैं वो पहले fill करने का फायदा होता है। कभी भी आपके डाउन रैंक वाला कैंडिडेट आपसे अपर seat नहीं ले सकता, चाहे उसने उस कॉलेज को एक नंबर पर fill किया है और आपने सबसे लास्ट में fill किया है, आपने सबसे लास्ट में किया है तो आपको पहले प्रेफरेंस वाली कॉलेज ही मिलेगी। ऐसा नहीं है कि आपसे डाउन रैंक को जिसने पहले प्रेफरेंस दे रखा है उसको पहले मिल जाएगी, ऐसा नहीं है। वो प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग ही कॉलेज मिलती है। तो इस प्रकार से कंप्यूटर द्वारा कॉलेज का अलॉटमेंट होता है। और मेरा समझाने का मतलब यही था, मकसद यही था कि आपको टॉप से लोवेस्ट के क्रम में कॉलेज fill करना चाहिए, बाकी काम कंप्यूटर का है। Choice का मतलब यही होता है कि हम पहले नंबर पर ये Choice चाह रहे हैं, हमारे को पहले नंबर पर ये कॉलेज दी जाए, अगर ये संभव नहीं है तो दूसरे नंबर वाली कॉलेज दे दो, ये तीसरे नंबर वाली दे दो, इस प्रकार से हम प्रेफरेंस fill कर देते हैं। तो मेरे ख्याल से आप इसके बारे में समझ गए होंगे कि कंप्यूटर द्वारा कैसे अलॉटमेंट होता है और टॉप टू लोवेस्ट के क्रम में कैसे अलॉटमेंट किया जाता है। अब हम बात करते हैं आगे नेक्स्ट पॉइंट की।
अब नेक्स्ट पॉइंट ये है कि जिस स्टेट में पीजी में बेनिफिट होता है, ये तो जिस स्टेट में पीजी में बेनिफिट होता है उस स्टेट को आपको प्रिफेयर करना चाहिए। अभी रूल ये है कि कोई भी कैंडिडेट जिस स्टेट से mbbs करता है उस स्टेट की वो seat ले सकता है। हालाँकि एक दो स्टेट ऐसे हैं जो अपने डोमिसाइल कैंडिडेट को भी वो पीजी में रिजर्वेशन देते हैं, जैसे महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटक हो गया, चाहे उन्होंने mbbs कहीं से भी किया हो लेकिन फिर भी वो अपने स्टेट कैंडिडेट को प्रेफरेंस देते हैं उसमें। लेकिन बहुत सारे स्टेट ऐसे हैं जो अपने स्टेट यानी डोमिसाइल स्टेट को न देकर के जहाँ से जो कैंडिडेट mbbs करता है वहीं वो डोमिसाइल यूज करेगा पीजी में। तो आपको ये देखना है कि पीजी की सीट्स जिस स्टेट में ज्यादा हो, इजिली आपको पीजी में admission मिल जाए, उस स्टेट को आपको प्रेफरेंस देना चाहिए। तो ये अब नेक्स्ट ध्यान रखना है आपने बॉन्ड का। बॉन्ड का मतलब ये है कि mbbs कंप्लीट करने के बाद में काफी सारे स्टेट ऐसे हैं जो अपने स्टेट में कुछ टाइम के लिए सर्विस करवाते हैं। जैसे कि मान लो तमिलनाडु में पांच साल का बॉन्ड है, अगर आप पांच साल सर्विस नहीं दे रहे हैं तो पांच लाख रुपए आपको डिपॉजिट करना पड़ेगा। उड़ीसा में दो साल का है, पच्चीस लाख डिपॉजिट करना पड़ेगा। छत्तीसगढ़ में दो साल का है, बीस लाख डिपॉजिट करना पड़ेगा। तो ऐसे बॉन्ड हैं इसमें, हर एक स्टेट में, आ, हर एक क्या कुछ स्टेट में बॉन्ड है इसमें, जैसे तेलंगाना में नहीं है, आंध्रा में नहीं है, बिहार में नहीं है, झारखंड में नहीं है, तो इन स्टेट्स में बॉन्ड नहीं है। तो आपको ज्यादा से ज्यादा ये ध्यान रखना है कि बॉन्ड वाले स्टेट ना हो जिनमें आपको आसानी से mbbs करने के बाद में क्लियरेंस मिल जाए, आपको डिग्री मिल जाए, वहाँ सर्विस करने का कोई चक्कर ना हो, ताकि आप अपने स्टेट में एमओ ज्वाइन कर सकें या फिर पीजी के लिए तैयारी कर सकें या फिर कहीं अन्यत्र आप admission लेना चाहते हैं पीजी के लिए या यूएसएमएलई एग्जाम में जाना चाहते हैं, तो आप कहीं भी जाना चाहते हैं तो फ्री हो जाते हैं। तो बॉन्ड का आपने खास ख्याल रखना है। अब इसमें आगे टॉप कॉलेज आपके पहले होम स्टेट के टॉप कॉलेज fill करें। होम स्टेट के टॉप कॉलेज fill करने से आपको फायदा ये है कि आप अपने स्टेट में रहेंगे तो थोड़ा सा मोटिवेट रहेंगे आ, और आपको सुख सुविधा भी अपने स्टेट में ज्यादा मिलती रहेंगी, नजदीक रहेंगे तो थोड़ा सा ठीक रहेगा उसमें। फिर अगर आपके स्टेट में, होम स्टेट में टॉप कॉलेज नहीं मिल रही है तो आप अपने नियर बाई स्टेट में टॉप कॉलेज देख लें। नियर बाई स्टेट में आप टॉप कॉलेज देख लें, यानी कि अपने स्टेट को प्रेफरेंस दें, उसके बाद में नियर बाई स्टेट को प्रेफरेंस दें, उसके बाद अदर स्टेट को प्रेफरेंस दें, उसके बाद में मीडियम कॉलेज भरें होम स्टेट की।
और मीडियम कॉलेज फिर नियर बाई स्टेट की भरें और फिर मीडियम कॉलेज अदर स्टेट की भरें। तो इस प्रकार से आप Choice fill करेंगे तो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगा। फिर से बता देता हूं, एक व्हाइट पेज ले लें और इस व्हाइट पेज पर अपने रैंक के अकॉर्डिंग आप तय कर लें कि हमारे को इन इन स्टेट्स में ये कॉलेज लेनी है और उसी में आप टॉप से लो के क्रम में fill करें। उसके बाद में लोअर कॉलेज भरें आप अपने होम स्टेट की अगर आपकी रैंक डाउन है तो, और फिर नियर बाई स्टेट और अदर स्टेट की। अब आपने ओल्ड जो कॉलेजेज हैं उनको प्रेफरेंस देना है। ओल्ड कॉलेजेज को प्रेफरेंस देने के लिए मैं इसलिए बोल रहा हूं कि उनमें जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, टीचिंग फैसिलिटी होती है, हॉस्पिटल का पेशेंट फ्लो होता है, ये काफी ज्यादा होता है। तो इससे जितना ज्यादा पेशेंट फ्लो होगा हॉस्पिटल का, आपको सीखने के लिए बहुत कुछ मिलेगा। जैसा कि MBBS फर्स्ट ईयर और second ईयर में थ्योरेटिकल पार्ट है, यानी कि आपको थ्योरी पढ़ाई जाएगी, डाइसेक्शन का क्लास लगेगा उसमें और लैब वगैरह की क्लासें लगेगी। लेकिन फिर थर्ड ईयर और थर्ड ईयर के फर्स्ट प्रोफेशनल में, थर्ड ईयर के second प्रोफेशनल में, यानी थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर में आपको हॉस्पिटल में ही सीखना है। जो भी कुछ सीखने के लिए मिलेगा वो हॉस्पिटल में मिलेगा और इंटर्नशिप तो है ही पूरी आपकी हॉस्पिटल। इंटर्नशिप तो हॉस्पिटल ही है, उसमें तो कोई टीचिंग का कोई है ही नहीं, हॉस्पिटल में ही सीखना है। तो सबसे ज्यादा आपने ये ध्यान देना है, आप ऐसी कॉलेज का चूज करें जिसके अंदर हॉस्पिटल अच्छा हो, हॉस्पिटल में पेशेंट फ्लो अच्छा हो, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा हो, इवन पीजी फैसिलिटी भी, उसमें पीजी की भी काफी सारी ब्रांचें हों। जिस medical college में पीजी की जितनी ज्यादा ब्रांचें होंगी उसमें आपको सीखने के लिए ज्यादा मिलेगा। वो क्यों मिलेगा? क्योंकि उसमें पीजी स्टूडेंट रहेंगे और PG student first year, second year, third year, अगर हर एक डिपार्टमेंट है उस कॉलेज में, जैसे रेडियोलॉजी है, पीडिया है, मेडिसिन है, सर्जरी है, ओबीजी है, गाइनो है, ये सारे के सारे अगर डिपार्टमेंट हैं उसमें, तो सारे डिपार्टमेंट्स में आपको सीखने के लिए मिलेगा। पीजी आपके सीनियर्स होंगे, वो आपको सिखाते रहेंगे। तो आपने ये भी प्रेफरेंस देना है कि हॉस्पिटल अच्छा हो, उसमें पेशेंट फ्लो अच्छा हो और ताकि आपको सीखने के लिए काफी कुछ मिल सके। तो ये जानकारी थी जो मैंने आपको बताई है। Choice fill करते समय इन बातों का आपने ध्यान रखना है और Choice fill करते समय इन बातों का ध्यान रखते हुए ही Choice fill करनी है। आपको टॉप से लोएस्ट के क्रम में कॉलेज देखने हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी बुक का लिंक है, ऑल इंडिया की बुक है, उसमें आप देख सकते हैं टॉप से लोएस्ट के क्रम में, उसके अकॉर्डिंग आप fill कर सकते हैं कॉलेजेस।
तो ये जानकारी थी Choice filling के बारे में। बाकी अपडेट्स मिलते ही हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।